साथियों, द्वितीय हरित क्रांति के कॉन्सेप्ट को समझते हैं, जो कि आपके सिलेबस में स्पष्ट तौर पर इस बार मेंशन किया गया है। क्या होती है आखिर यह द्वितीय हरित क्रांति? अब देखिएगा, प्रथम हरित क्रांति के पांच चरण में से चतुर्थ चरण को ही द्वितीय हरित क्रांति के नाम से संबोधित किया जाता है, जिसकी अवधि मानी जाती है 2002 से 2007 के मध्यावधि को ही द्वितीय हरित क्रांति के तौर पर जाना जाता है। आखिरकार इसमें कृषि उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए जैविक कृषि को प्राथमिकता दी जाती है, अर्थात पारिस्थितिकीय संतुलन बनाए रखते हुए या संपोषणीय विकास की अवधारणा को सुनिश्चित करते हुए यहां पर कृषि उत्पादन को बढ़ावा देना है। कहने का तात्पर्य यह है कि यहां पर पर्यावरण पारिस्थितिकी के मध्य संतुलन स्थापित करते हुए रासायनिक खाद के स्थान पर जैविक खाद का प्रयोग करके कृषि उत्पादन को बढ़ावा देना ही द्वितीय हरित क्रांति का प्रमुख उद्देश्य है, जिसमें सतत विकास की अवधारणा भी सुनिश्चित होती है, अर्थात संपोषणीय विकास के साथ में कृषि उत्पादन को बढ़ावा देना है। तो यही आपकी द्वितीय हरित क्रांति और द्वितीय हरित क्रांति जो कि प्रथम हरित क्रांति के द्वितीय चतुर्थ चरण के दौरान इसे प्रारंभ किया गया।